Hello friends, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel sahosoft solutions पर और आप देख रहे हैं हमारा angular eight का फुल ट्यूटोरियल सीरीज। दोस्तों आज हम देखने वाले हैं एंगुलर के नए वर्जन angular eight में ViewChild और ContentChild में क्या चेंजेज आया है, इसकी यूज में क्या चेंजेज आया है, इसके बारे में हम फोकस करने वाले हैं इस वीडियो ट्यूटोरियल में। तो दोस्तों इससे पहले कि मैं इस वीडियो ट्यूटोरियल का स्टार्ट करूं, मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली आप इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल की आइकन क्लिक कर लें ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो ट्यूटोरियल को। दोस्तों जब हम अपने प्रोजेक्ट को angular eight में अपग्रेड करते हैं तो उसमें कुछ स्मॉल चेंजेज आया है use related to ViewChild और ContentChild. हालांकि एंगुलर के टीम इस चीज़ को ज़्यादा फोकस नहीं कर रही है, अवॉइड कर रही है, बट ऐसा हुआ है कि एंगुलर के एट वर्जन में ViewChild और ContentChild में कुछ ब्रेकिंग चेंजेज किया गया है। तो इस ये क्या है, किस तरीके से इफेक्टिव है, एंगुलर टीम इसको क्यों अवॉइड कर रही है, सारी चीज़ों के बारे में हम देखते हैं आगे। दोस्तों angular eight में क्या हुआ है कि ViewChild और ContentChild में जो ब्रेकिंग चेंजेज अकर हुआ है, इसके बारे में एंगुलर टीम क्या कर रही है, इस चीज़ को ज़्यादा फोकस नहीं कर रही है, as a normal breaking changes बता रही है। लेकिन अब क्या होगा कि angular eight में हमें स्टैटिक फ्लैग जो ViewChild और ContentChild हम यूज करते हैं तो उसमें बुलियन स्टैटिक फ्लैग जो हम यूज करते थे उसको अब मैंडेटरी कर दिया गया है। जैसा कि आप पहले एंगुलर सेवन या फाइव सिक्स में जो आपने काम किया होगा या फिर हमारे चैनल पर आपने देखा होगा वीडियो, तो वहाँ पर ViewChild और ContentChild हम यूज करते थे तो वहाँ पर हम स्टैटिक फ्लैग जरूर लगाते थे या नहीं भी लगाते थे। लेकिन अब इस चीज़ को मैंडेटरी कर दिया गया है कि अब आपको लगाना ही लगाना है जब आप ViewChild या ContentChild के इंस्टांस को डिफाइन करेंगे। नीचे आप देख सकते हैं कि ViewChild का हमने स्टैटिक फ्लैग लगा रखा है जिसको फॉल्स लगा रखा है। इस तरीके से अब इसको हमें मैंडेटरी कर दिया गया है। आपको जैसा कि पता है कि ये चीज़ें, ये इंस्टांस, ये वेरिएबल क्या होता है कि एनजी ऑन इनिट पर कभी-कभी मिलता है, जैसा कि हम जानते हैं ऑलरेडी, और कभी-कभी ये हमें नहीं मिलता। यहाँ तक कि एनजी आफ्टर कंटेंट इनिट और एनजी आफ्टर व्यू इनिट पर भी नहीं मिलता। ये तब अक्कर होता है जब हम इसको डोम में लोड करते हैं according to some data binding, like जैसे एनजी if या एनजी फॉर यूज करते हैं, तब यह कर, क्या करता है कि तब इंसर्ट होता है डोम में NG after in content init में या फिर एनजी आफ्टर व्यू इनिट पर, तब जाकर उसमें डोम में हमारे एलिमेंट को इंसर्ट करता है। तो यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है कि यह जब यह मिलता नहीं है या फिर कभी-कभी ये मिस हो जाता है, तो इस तरीके की चीज़ों को फिक्स करना चाहिए, ना कि इसका सोल्यूशन निकालना चाहिए, ना कि इसको और मैंडेटरी कर देना चाहिए। ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग टॉपिक है, लेकिन ये चेंजेज आ गया है। आप जब काम करेंगे, अगर आप वहाँ पर बुलियन स्टैटिक फ्लैग नहीं लगाएंगे तो आपको वहाँ पर एरर शो करेगा, क्योंकि अब इसको मैंडेटरी कर दिया गया है और आपको यूज करना ही करना होगा। अब इससे जो प्रॉब्लम क्रिएट होती है कि कभी कभी ये नहीं गेट होता है, कभी कभी गेट होता है, इसको आप अपने अनुसार इसको सोल्यूशन निकालेंगे। हो सकता है एंगुलर की टीम आगे आने वाले वर्जन में इसका भी सोल्यूशन निकालेगी, तो इसलिए इसको मैंडेटरी किया गया हो, कुछ और भी कुछ सोचा गया हो इसके बारे में, लेकिन ये ब्रेकिंग चेंजेज है, आपको इस चीज़ पर नोटिस रखना होगा जब आप काम करेंगे तो। या फिर आपसे कहीं इंटरव्यू में भी पूछा जा सकता है कि ViewChild और ContentChild में अब क्या डिफरेंस किया गया है, या फिर कोई सिंटेक्स दे दिया जाएगा। ज़्यादातर आजकल क्या हो रहा है कि जब रिटन टेस्ट में सिंटेक्स दे दिया जाता है, कौन सा सिंटेक्स सही है क्या है, यहाँ पर जब आपको इसके ViewChild या ContentChild का अगर इंस्टांस क्रिएट करते टाइम का सिंटेक्स दे दिया गया, उसमें आपका ये फ्लैग नहीं लगाया गया है और लिख दिया जाएगा angular eight में सही या गलत है, तो आपको वहाँ पर गलत बताना होगा। तो ये सारी चीज़ें आपको माइंड में रखना होगा। ये छोटी छोटी चीज़ें, लॉजिकल चीज़ें आपके प्रोजेक्ट डेवलपमेंट और एज वेल एज आपके इंटरव्यू पर्पज़ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें होती है। अब बात आती है कि अगर ये स्टैटिक फ्लैग का वैल्यू हम ट्रू रखते हैं तो Angular will try to find the element at the time of component initialization. जैसे कि एन जी ऑन इनिट पर जैसे ही हमें कंपोनेंट इनिशियलाइजेशन होगा वहाँ पर ये ट्राई करेगा उसको फाइंड करने का। It can be done when the element not is any structural directives. और अगर इसको हम फॉल्स करते हैं तो Angular will find the element after the initialization the view. अगर इसको हम फॉल्स कर देते हैं तो इसका यही कंसेप्ट होता है, अगर आपने काम किया होगा तो आपको पता भी है। तो और इसका अगर इसको हम फॉल्स कर देंगे तो आफ्टर इनिशियलाइजेशन इसको फाइंड करेगा। तो ये दोस्तों ये चीज़ें चेंजेज आया है, इसको आपका माइंड में रखना होगा। I think आपको समझ में आ गया होगा कि ViewChild और ContentChild में क्या चेंजेज आया है। फिर भी आपके माइंड में कोई कंफ्यूजन होगा तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों ये जब हम काम करने लगे इस सीरीज में आगे ViewChild और ContentChild पर, तो वहाँ पर इसके बारे में और डिटेल्स में हम कवर करेंगे। दोस्तों एक चीज़ और आपको मैं बताते चलूँ कि हमारा एंगुलर का नया बैच स्टार्ट होने वाला है, जिसमें हम बेसिक से लेकर एडवांस लेवल तक के कंसेप्ट को अच्छे से पढ़ाते हैं विद प्रैक्टिकल, जिसमें इंटरव्यू की भी प्रिपरेशन हो जाती है। और हमारे एंगुलर के Live project Training भी स्टार्ट होने वाला है, जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसके लिए आपको हमारे वेबसाइट पर जाना होगा, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। ऐसे भी आप टाइप कर सकते हैं W W W dot sahosoft dot com. वहाँ पर आप विजिट करके हमारा प्लान देख सकते हैं और कोई भी बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much. अगर आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दोस्तों के साथ।